दोस्तो हमारे चैनल घरेलू निस्के को लाइक करें, कमेंट करें, सेर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें नमस्कार दोस्तो दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं सुबह खाली पेड सहद खाने के फाइदों के बारे में बात करेंगे दोस्तो सहद का सेवन स्वास्ते के लिए काफी फाइदेमन माना जाता है सहद का सेवन करने से कई बिमारियां दूर होती हैं वैसे तो सहद का सेवन आप किसी भी समय कर सकते हैं लेकिन अगर सहद का सेवन सुबह खाली पेट किया जाए तो यह स्वास्ते को दो गुना लाब पहुचाते हैं क्योंकि सहद में आयरन, केलसियम, फोसपेट, सोडियम, कलोरीन, पोटेसियम और मेगनीसियम भरपूर मातरा में पाया जाता है जो स्वास्ते के लिया से काफी लाबदायक साबित होते हैं लेकिन सहद खानेके कई फायदे हैं, तो कुछ नुकसान भी होते हैं अगर किसी को वजन कम करना हो तो उसके लिए गुनगुने पानी में सहद मिलाकर सुबे खाली पेड पीना चाहिए इससे वजन आसाने से कम होता है पाचन तंत्र होता है मजबूत दोस्तो सुबह खाली पेट सहद का सेवन पेट के लिए काफी फाइदे मन माना जाता है अगर कोई रोजाना सुबह सहद का सेवन करता है तो इससे पाचन तंत्र मजबूत होता है साथ ही कबज की सिकायत भी दूर होती है इसके लिए गुनगुने पानी में एक चम्मच सहद मिला कर पीना चाहिए इसकीन के लिए फाइदेमंद दोस्तो सुबह खाली पेट सहद का सेवन इसकीन के लिए काफी फाइदेमंद माना जाता है अगर कोई रोजाना सुबह सहद का सेवन करता है तो इससे सरीर के टोकसिंस बाहर निकल जाते हैं जिससे तवचा पर निखा राता है हार्ट के लिए फाइदेमंद दोस्तो सहद का सेवन हार्ट के लिए काफी फाइदेमंद माना जाता है सुबह खाली पेट सहद का सेवन करने से हार्ट हेल्दी रहता है साथ ही अगर किसी का कोलिस्टोल लेवल भी बड़ा हुआ है तो वह भी कंट्रोल होता है इसके लिए सहद में हलका सा दालचीनी पावडर मिला कर सुबह खाली पेट खाना चाहिए बलड सरकूलेशन रहता है सही दोस्तो सुबह खाली पेट सहद का सेवन करने से बलड सरकूलेशन सही रहता है एक स्वस्त सरीर के लिए बलड सरकूलेशन का सही रहना बहुत जरूरी होता है इसके लिए लेसुन के साथ सहद का सेवन करना चाहिए रोग परती रोधक चमता होती है मजबूत दोस्तो सहद का सेवन करने से रोग परती रोधक चमता मजबूत होती है क्योंकि सहद एंटी ओक्सिडेंट गुणों से भरपूर होता है इसलिए अगर कोई सुबह खाली पेड सहद का सेवन करता है तो इससे रोग परती रोधक चमता बढ़ती है हड़िया होती है मजबूत दोस्तो सहद का सेवन हड़ियों के लिए काफी फाइदमन माना जाता है क्योंकि सहद में एंटी ओक्सिडेंट के साथ साथ एंटी इंफलेमेटरी गुण भी पाए जाते है इसलिए इसका सेवन करने से हड़िया मजबूत होती है साथ ही ओस्टियो पुरोसिस का खत्रा भी कम होता है दोस्तो आईए जानते हैं सुबे खाली पेड सहद खाने के कुछ नुकसान के बारे में नमबर एक सुबे खाली पेड सहद का अधिक मात्रा में सेवन करने से पेट दर्द की सिकायत हो सकती है नमबर दो सुबे खाली पेड सहद का अधिक मात्रा में सेवन करने से बलड सुगर लेवल बढ़ सकता है नमबर तीन सहद से कई लोगों को एलर्जी होती है इसलिए सैद का सेवन करने से अगर इसकीन सम्मंदी कोई परेशानी हो तो सैद का सेवन नहीं करना चाहिए दोस्तो अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें और जादा से जादा सेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें